गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज आपका स्टार्ट होता है बेटा लेक्चर टू क्लास फाइव एक्सरसाइज नाइनटीन। पूरी एक्सरसाइज बेटा फिनिश करेंगे इस लेक्चर में। हम क्वेश्चन रीड करते हैं। The following pictograph shows the different kinds of birds in a zoo. Read the pictograph and answer the questions that follow. बेटा ये पिजन्स बने हुए हैं बेटा, कितने पिजन्स हैं? One two three four five six seven eight. ऐसे ही क्रोज हैं वन टू थ्री फोर, पेंगुइन्स हैं थ्री, ईमूज हैं फाइव और पीकॉक्स हैं four. Here each word represents eight corresponding words. यहाँ जो भी वर्ड बनी हुई है बेटा ये एट करस्पॉन्डिंग वर्ड्स, मतलब एक अगर फिगर पिक्चर आप बना हुआ है, पिक्चर बनी हुई है तो ये एट हैं। कितना काउंट करना आपको? एट। एट पिजन है यहाँ पर। वन वर्ड इक्वल टू कितना है? एट पिजन्स, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे ही ये वन क्रो इक्वल टू क्या है बेटा? एट क्रोज है। कितना है? एट। चलिए बेटा <clears throat> क्वेश्चन रीड करते हैं। क्या है? Find the total number of pigeons present in the zoo. तो कैसे आपको राइट करना है बेटा, दिखाते हैं हम आपको, देखिएगा। Total number of pigeons present in the zoo equal to eight बेटा पिजन्स थे और एक पिजन का मतलब एट है, यानी कि एट एट जा सिक्सटी फोर। टोटल कितने हैं बेटा? Sixty four. ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन पूछा इसमें क्या है? Find the total number crows present in the zoo. Crows कितने हैं बेटा? तो क्या लिखेंगे बेटा? Total number crows present in the zoo equal to four बने हुए थे बेटा, तो फोर हैं, यानी कि एट का इंटू मल्टीप्लाई सब में करना ही है आपको, एट फोर जा थर्टी टू। ऐसी थर्ड क्या है? The word present in the zoo in maximum number. कौन सी वर्ड जो जो है जू में सबसे मैक्सिमम नंबर, सबसे ज़्यादा बार है, उस बर्ड का नाम नाम बताना है। तो पिजन। पिजन कितने बेटा उसमें? सिक्सटी फोर पिजन्स हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा कौन है? Pigeon. Difference between the number of peacocks and penguins. तो बेटा डिफरेंस आपको बताना था पीकॉक और पेंगुइन्स के बीच में, क्वेश्चन नंबर फोर में। तो थर्टी टू क्या है? पीकॉक्स हैं, और ट्वेंटी फोर क्या है? पेंगुइन्स हैं। डिफरेंस कितना हुआ बेटा? एट। आपके क्वेश्चन में आ गया होगा। फाइव वाला देखिएगा, total number of birds present in the zoo. कितने वर्ड्स प्रेजेंट हैं बेटा जू में? तो बेटा ये सिक्सटी फोर हैं, plus thirty two plus twenty four plus forty plus thirty two, ये सारे वर्ड्स को हमने क्या किया है? प्लस कर लिया है। टोटल कितना हो गया? One hundred ninety two. इसी तरह बेटा आपको करने हैं। पीडीएफ सेंड करूंगा बेटा मैं आपको पूरे इस चैप्टर की। सेकंड देखिएगा इसका क्वेश्चन क्या है? The following pictograph shows the percentage of marks obtained by some students. बेटा ये पिक्चोग्राफ है वो रिप्रेजेंट कर रहा है परसेंटेज ऑफ मार्क्स स्टूडेंट्स के, एट्टी परसेंट, एट्टी एंड एबव, ये परसेंटेज है और पिक्चोग्राफ आपको बना दिए गए हैं। यहाँ लिखा क्या है नीचे स्केल, here one girl और बॉय रिप्रेजेंट सिक्स स्टूडेंट, यानी कि अगर ये पिक्चर बनी हुई है तो ये सिक्स स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर रही हैं। ये सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, यानी एट्टी परसेंट या उससे ज़्यादा लेके आए हैं कितने स्टूडेंट, ट्वेंटी फोर स्टूडेंट्स। ध्यान रखिएगा बेटा, इसी तरह से सारे को करना है आपको। क्वेश्चन देखिएगा, how many students secure fifty to fifty nine percent marks, कितने स्टूडेंट ने fifty to fifty nine percent marks secure किए हैं? तो कहाँ है बेटा fifty to fifty nine percent, तो one two three four five six seven, seven student है बेटा। हर स्टूडेंट का मतलब सिक्स स्टूडेंट है, यानी सेवन इंटू सिक्स, यानी कितना हो जाएगा इक्वल टू फोर्टी टू। तो student secured fifty to fifty nine percent marks equal to seven into six equal to forty two. ऐसे ही बेटा आपको ये सारे क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने हैं, बिल्कुल ईजी है बेटा, इसी पिक्चोग्राफ से ही आपके सारे सॉल्यूशन हो जाएंगे, बहुत ईजी है। पीडीएफ सेंड करूंगा बेटा मैं आपको। नेक्स्ट क्या है बेटा, the following table shows the number of students of five classes. Five class के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको शो किए गए हैं। क्लास फर्स्ट में ट्वेंटी हैं, class second twenty five, class third में थर्टी, क्लास फोर में थर्टी फाइव, क्लास फाइव में फोर्टी। ड्रॉ एक pictograph to represent the above data. इस एबव डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको पिक्चोग्राफ ड्रॉ करना है, जैसे कि ऊपर फिगर में किया गया। ये पिक्चोग्राफ ऐसे ही अब आपको क्वेश्चन दे दिया गया है, आपको पिक्चोग्राफ ड्रॉ करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, मैं करके बताता हूँ आपको। ये देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री है बेटा। हियर ईच, ये फेस मैंने बना लिया है, स्माइली फेस कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए। ये, ये जो फिगर बना हुआ है, पिक्चर बनी हुई है, रिप्रेजेंट्स फाइव स्टूडेंट। हम कितने स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? फाइव स्टूडेंट्स को। क्लास फाइव में बेटा कितने थे? ट्वेंटी स्टूडेंट थे। तो मैंने कितने स्माइल्स बनाने पड़ेंगे? One two three four, four बनाने पड़ेंगे। फाइव फोर जा कितने हो जाएंगे? ट्वेंटी। ठीक है, ऐसे ही क्लास सेकंड में कितने थे? ट्वेंटी फाइव थे। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव का डिवाइड देंगे ना, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी फाइव का डिवाइड दिया हमको फाइव स्माइल्स बनानी पड़ेंगी। वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये फाइव देखने में बेशक हैं, लेकिन ये कितने हैं? ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे ही मैंने ये सारे कर लिए हैं आपको। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा। The following table shows the weight in kilograms of some girls of class five. ये वेट दे रखा है आपको, कुछ गर्ल्स का है weight of thirty two K G, thirty K G, thirty four K G, thirty six, thirty seven. Number of girls thirty two K G जो गर्ल्स वेट है वो कितनी गर्ल्स का है? नाइन गर्ल्स का। थर्टी के जी वेट कितनी गर्ल्स का है? ट्वेल्व गर्ल्स का। ऐसे ही आपको आगे रीड करना है। आगे देखिए, represent it by a pictograph. Pictograph आपको बनाना है यूजिंग वन सिंबल, ये वन सिंबल है for three girls and also answer the following questions. पहले आपको पिक्चोग्राफ भी ड्रॉ करना और ये क्वेश्चंस दे रखे हैं, इनके आंसर भी राइट करने हैं। स्केल बेटा जो उसने पहले ही आपको दे दिया है, स्केल क्या दिया था, ये गर्ल मैंने बना ली है, गर्ल जैसा फेस बना लिया है, इक्वल टू थ्री गर्ल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो थर्टी टू के जी जो था बेटा वेट, वो कितनी गर्ल्स का था? नाइन गर्ल्स का था। तो मैंने वन ये गर्ल जो थी इक्वल टू थ्री गर्ल्स मान लिया है, ये फेस जो बनाया है इक्वल टू थ्री गर्ल्स मानना है। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि ये थ्री फेस हमको बनाने पड़ेंगे।
ऐसे ही सेम प्रोसेस पूरे क्वेश्चन में मैंने किया है, सेम प्रोसेस। फिर उनके आंसर जो थे, आंसर को रीड करेंगे, क्वेश्चन को रीड करेंगे और उनके आंसर को दे देंगे पिक्चोग्राफ को देख करके। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर फोर आपको सेम करना है। क्वेश्चन फाइव में क्या करना है बेटा, there are six hundred man, five thousand, sorry, six thousand man, five thousand women and one thousand five hundred children in a village. एक गांव में बेटा इतने मैन रहते हैं, इतने वुमन हैं और इतनी चिल्ड्रन हैं। Taking suitable scale, suitable scale लेना है आपको। Draw a picture of to show the population of the village. Population of the village show करने के लिए आपको सुटेबल स्केल लेना है और उस फिगर को बनाना है, पिक्चर आपको ड्रॉ करना है। देखिए बेटा कैसे करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को। Let us take the following symbols and scale. हमने सिंबल और स्केल ले लिए हैं कि मैन को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे बेटा, इस टाइप के फिगर से। गर्ल्स जो हैं, ईच गर्ल जो है, वुमन जो है, वो वन थाउजेंड वुमन को रिप्रेजेंट करेगी, ये एक फिगर जो हम बनाएंगे तो उसके लिए। और ये कि ऐसा फेस जब बनाएंगे तो five hundred, five hundred children को रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए पिक्चोग्राफ कैसे बनाया बेटा मैंने। देखिए मैन है, ये वुमन है, ये चिल्ड्रन है। थ्री टाइप्स के लोग थे इसमें, मैन थे, वुमन थे और चिल्ड्रन थे। थ्री कैटेगरी थी। तो मैन को मैंने ऐसा फिगर ड्रॉ कर रखा है मैन के लिए, वन थाउजेंड मैन को रिप्रेजेंट करेगी, ये एक फिगर बनाएंगे तो टोटल कितने बेटा सिक्स थाउजेंड, यानी कितने बनाने पड़ेंगे total six, one two three four five six. ऐसे बेटा ये फाइव थाउजेंड थे तो फाइव ड्रॉ किए हैं। ये कितने थे, ये हमने फाइव हंड्रेड मान रखा है, तो five hundred, five hundred, five hundred, total कितने हो गए वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आपके समझ में आ गया होगा। ऐसे ही सारे क्वेश्चन बेटा आप करेंगे अटैम्प्ट इसके, ईजी हैं बिल्कुल क्वेश्चंस, पीडीएफ में अभी सेंड कर दूंगा। ऐसे ही आपका है in percentage the attendance of thirty six boys of class five are given below. Thirty six students की आपको अटेंडेंस दे रखी है। इसको क्या करना है, represent the given data in frequency table. इस जो डाटा गिवन है आपको इसको फ्रिक्वेंसी टेबल में रिप्रेजेंट करना है and answer the following questions. पहले बेटा फ्रिक्वेंसी टेबल बनानी है, क्या होता है फ्रिक्वेंसी टेबल मैं भी आपको बता रहा हूँ। उसके बाद क्या करना है आपको, ये क्वेश्चंस गिवन है इनके आपको आंसर देने हैं। फ्रिक्वेंसी टेबल बनाने के बाद इन क्वेश्चंस के आंसर देना आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए बेटा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सबसे पहले जो डाटा आपको गिवन था रॉ डाटा, उसको क्या बोलते हैं बेटा, raw data. Represent the given data in ascending order. Ascending order में पहले मैंने क्या किया, डाटा को लिख लिया है। सिक्सटी फाइव से स्टार्ट था बेटा, sixty five, sixty five, sixty five, sixty five कितनी बार अकर किया था ना टोटल उसमें, जितनी बार था सिक्सटी फाइव। देखिए यहाँ पर ये सिक्सटी फाइव है, सबसे मिनिमम असेंडिंग ऑर्डर राइट कर रहे हैं। सबसे पहले सबसे छोटा स्मॉल वाला देखना पड़ेगा। ये सिक्सटी फाइव यहाँ वन बार आया है, फिर सिक्सटी फाइव देखो टू थ्री four five six, six बार सिक्सटी फाइव आया। ऐसे ही सेवेंटी चेक करेंगे, सारे डाटा जो थे सारे ले लेंगे, जितनी बार जो थे लाइन से लिखते चले जाएंगे। ये क्या हुआ, असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया है। उसके बाद क्या करना ना, ये है बेटा आपकी फ्रिक्वेंसी टेबल। कौन सी बेटा? <clears throat> फ्रिक्वेंसी टेबल। अटेंडेंस है इन परसेंटेज लिख लिया बेटा, सिक्सटी फाइव परसेंट है, सेवेंटी परसेंट है, सेवेंटी फाइव है, एट्टी है, एट्टी फाइव है, नाइन्टी, नाइन्टी फाइव है। ये क्या है बेटा, number of students. Sixty five percent attendance कितने स्टूडेंट्स की है, सिक्स। देखिए one two three four five six. ऐसी सेवेंटी परसेंट अटेंडेंस जो है वो कितने स्टूडेंट की, six, one two three four five six. बेटा ये असेंडिंग ऑर्डर में रिप्रेजेंट कर लेने से काउंट करने में आसान रहती है, इसलिए इसको असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में भी लिख सकते हैं। ऐसे सेवेंटी फाइव कितनी है, एट स्टूडेंट्स की है, ऐसे ही सारे लिख लिया है। उसके बाद जो क्वेश्चन जो पूछे गए थे उनके आंसर आपको आसानी से आप कर ले जाएंगे। देखिएगा क्वेश्चन रीड करेंगे। How many boys attendance is eighty percent, कितने बॉयज़ की अटेंडेंस एट्टी परसेंट है। तो देखेंगे बेटा एट्टी परसेंट कहाँ है, ये रहा एट्टी परसेंट। ये क्या बॉयज़, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो वन स्टूडेंट की है अटेंडेंस कितनी, एट्टी परसेंट, तो आंसर क्या हुआ, वन स्टूडेंट। ऐसे ही सारे क्वेश्चन के आंसर आप राइट करेंगे। पीडीएफ भी सेंड करता हूँ बेटा। आज आपका ये सिलेबस पूरा फिनिश हो जाएगा, ये लास्ट चैप्टर था आपका सिलेबस का। रिवीजन टेस्ट स्टार्ट होता है इसके बाद बेटा आपका। आज ये आपका सिलेबस फिनिश हो गया है। पीडीएफ भेज दूंगा बेटा, आप वर्क जल्दी कंप्लीट करेंगे। नोटबुक सबमिट करने हैं चेक के लिए, अच्छे से वर्क करिएगा। Thank you.